हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे और बहुत अच्छे से लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं बहुत दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ, कहीं बिजी थी तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। और आज हम बनाने वाले हैं लौकी के पराठे। लौकी बहुत सस्ती तो नहीं मिल रही है बट हाँ बहुत सारी आ रही है और बहुत फ्रेश दिखती है ना, तो बनाने का मन कर जाता है। तो सबसे पहले oil लेना है, उसमें हींग, जीरा, saunf, खड़े मसाले, फिर प्याज, हरी मिर्ची और अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। फिर उसमें कड़ी पत्ते डाल के उन सब चीज़ों को अच्छे से फ्राई होने देना है। उसके बाद ग्रेट की हुई लौकी डालनी है और हाँ, उसको पहले स्क्वीज़ कर लेना, यानी कि उसका सारा पानी अच्छे से निचोड़ लेना, फिर डालना है। फिर उसे दो मिनट मिक्स करने के बाद सारे स्पाइसेस ऐड कर लेंगे। या मैंने लाल मिर्ची, हल्दी, धनिया, नमक, आमचूर पाउडर डाला है। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है ना तो आप उसकी जगह नींबू डाल सकते हैं, टार्टरिक डाल सकते हैं। और फिर इसको अच्छे से पकने देना है थोड़ी देर के लिए। फिर जब ये थोड़ा पक जाए ना, उसके बाद हमें इसमें बेसन डालना है, ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा ना तो वो उससे कवर हो जाएगा और हमारे पराठे खुलेंगे नहीं। फिर यहाँ मैंने लास्टली थोड़ा सा चीनी और धनिया डाला है, क्योंकि मुझे खट्टे मीठे पराठे अच्छे लगते हैं। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ हमारा मसाला प्रिपेयर हो गया। अब हम डो प्रिपेयर कर लेते हैं। उसके लिए मैंने गेहूं का आटा लिया है, उसमें अजवाइन डाला, नमक डाला और थोड़ा सा मोइन के लिए oil डाला। फिर इसको पानी डाल के अच्छे से नीट कर लिया है। यहाँ हमारा आटा अच्छे से नीट हो गया। अब इसको oil लगा के पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद हमारा आटा परफेक्टली डन हो जाता है। हम थोड़ा सा उसमें से पोर्शन ले लेंगे और पराठों के लिए लोई बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको ना बीच से हॉल करते हुए एक कटोरी जैसा बना लेंगे और कटोरी में हम स्टफिंग डाल देंगे। और फिर जो हम मोमोज़ के लिए, मोदक के लिए जैसे कवर करते हैं ना, उस तरीके से हमें इसको सील करना है, ताकि इससे हमारी स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी और हमारे पराठे बहुत सही बनेंगे। अब इसको अच्छे से बेल लिया है और उसके बाद हम हमारे पराठे को सेकेंगे। तो अब हमारा paratha सिकेगा तो पहले एक साइड से सेक लेना है थोड़ा सा, फिर पलट देनी है और फिर साइड पे घी लगाना है। आप चाहें तो यहाँ पे oil भी लगा सकते हैं। मुझे पर्सनली oil वाले पराठे नहीं पसंद, मुझे घी वाले ही पसंद है तो मैं घी ही यूज़ करती हूँ। आपको oil वाले पसंद है तो आप oil लगा सकते हैं। तो बस अच्छे से दोनों तरफ लगा के उनको क्रिस्पी होने तक सेक लेना। अच्छा सा जब paratha कड़क हो जाता है ना, तभी उसको खाने का असली मज़ा आता है। बहुत से लोग नाश्ते में खाना पसंद करते हैं और मैं इसको लंच में खाना पसंद करती हूँ। तो बस हमारा paratha रेडी हो गया है और अब इसको मैं दही और सॉस के साथ खा रही हूँ। आप चाहे तो इसको चाय के साथ भी ले सकते हैं। और बहुत दिनों बाद अगर आपको मेरी कोई रेसिपी अच्छी लगी है ना, तो please please like, share and subscribe to my channel. And also guys, Instagram भी चेक कर लीजिएगा मेरा, उदयपुर फूड जोन से इंस्टा पे भी हैंडल है एंड वहाँ पे भी शॉर्ट्स वीडियो मिल जाएगी, फुल वीडियो मिल जाएगी। पसंद आए तो वहाँ भी फॉलो कर देना।